Hello everyone, welcome back to my YouTube channel ScienceByDeeba. So मैं इस video में phylum platyhelminthes को डिस्कस करूंगी। इससे पहले वाली video में मैंने सिलेंट्रेटा को डिस्कस किया था एंड उससे पहले वाली video में मैंने पोरीफेरा डिस्कस किया था, यानी कि अभी तक मैं दो फाइलम पढ़ा चुकी हूँ और ये तीसरा फाइलम है। ठीक है, सबसे पहले नाम से ही हम स्टार्ट करते हैं कि platyhelminthes का मतलब क्या होता है। देखो, हेलमिन्थीज का मतलब हो जाएगा आपका वॉर्म्स, ठीक है, और प्लेटी का मतलब हो जाएगा फ्लैट। ऐसे वॉर्म्स जो कि फ्लैट हो या चपटे हो उन्हीं को हम कहते हैं platyhelminthes. ये बात क्लियर हो गई। देखो यहाँ पे क्या लिखा है, बायलैटरल सिमेट्रिकल बॉडी। ये बायलैटरल सिमेट्रिकल बॉडी होती है, मतलब क्या है, इसको दो इक्वल हाफ में तो डिवाइड कर सकते हो बट एक ही प्लेन के साथ। अब जैसे यहाँ पे हम बात करें प्लेन एरिया को देखो, इसको आप ऐसे ही यहाँ पे इसको ऐसे ही दो इक्वल हाफ में डिवाइड कर सकते हो और किसी भी पार्ट में नहीं कर सकते। तो ये बायलैटरल सिमेट्रिकल बॉडी का मतलब यही होता है। अभी तक हम पढ़ रहे थे असिमेट्री एंड सिलेंट्रेटा में रेडियल सिमेट्री पढ़ा था, यानी कि आप एनिमल्स को किसी भी प्लेन से दो इक्वल हाफ में डिवाइड कर सकते हो। यहाँ पर एक ही प्लेन के साथ आप डिवाइड कर सकते हो। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। अब इसमें क्या है, बॉडी, ये आपको मैंने बता दिया, ठीक है, कि body is dorsoventrally flatten like ribbon, यानी डोर्सल एंड वेंट्रल सरफेस जो कि चपटा होता है, इसी रिबन लाइक स्ट्रक्चर के होते हैं platyhelminthes. ठीक है, तो वो कैसा होता है, रिबन लाइक। देखो ये आपको ये दिख रहा है रिबन लाइक है, ठीक है, ये आपका टेपवर्म है। ठीक, ऑर्गन लेवल ऑर्गेनाइजेशन, इससे पहले आपने पढ़ा था सिलेंट्रेटा में, उसमें क्या था, tissue level, tissue level organisation था। पोरीफेरा में क्या था, उसमें आपका सेल लाइक था। ठीक है, अब यहाँ पर जो है टिश्यू ने ऑर्गन बना दिया है, इसलिए इसको कहेंगे ऑर्गन लेवल ऑर्गेनाइजेशन। ये बात क्लियर हो गई। नेक्स्ट है triploblastic animal, three germ layer. अभी तक आपने सिलेंट्रेटा में क्या पढ़ा था, डिप्लोब्लास्टिक था। अब देखो यहाँ पे ट्रिप्लोब्लास्टिक आ गया, यानी एक वर्जन एडवांस हो गया। ट्रिप्लोब्लास्टिक में क्या हो जाएगा, थ्री जर्म लेयर प्रेजेंट होगी, यानी यहाँ पर आपको एंडो भी, एंडो भी प्रेजेंट होगी, मीजोडर्म भी प्रेजेंट होगी एंड एक्टोडर्म भी प्रेजेंट होगी। ठीक है, अब ये तीनों के काम क्या होते हैं, जैसे कि ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल होते हैं, three germ layers in embryo में पाई जाती है। कौन कौन सी, ectoderm, mesoderm and endoderm. Ectoderm का काम क्या था, स्केलेटन को बनाना। मीजोडर्म का काम क्या था, ऑर्गन बनाना। एंड एंडोडर्म का काम क्या था, इन्हीं ऑर्गन की लाइनिंग को फॉर्म करना। जब हम सिलेंट्रेटा पढ़ रहे थे तब हमने क्या देखा था, उसमें एक्टो एंड ओनली एंडोडर्म थी। ठीक है, यानी स्केलेटन बन रहा था पर अभी तक ऑर्गन नहीं बन रहा था, बट इसमें मीजोडर्म आ गया। मीजोडर्म का काम क्या है, ऑर्गन का बनाना। तो इसमें देखो layer help in outside and inside body lining, और तीसरी एक मीजो जो डर्म है उसका काम क्या है, ऑर्गन आर ऑल्सो मेड, वो ऑर्गन बना रही है। ये बात क्लियर हो गई आपको। अब क्या है, ट्रू Internal cavity, coelom is absent, इसमें ट्रू इंटरनल कैविटी पाई जाती है, यानी सीलम जो है एब्सेंट होते हैं, इसलिए इसको हम लोग एसीलोमेट बोलते हैं। ये बात क्लियर? सो नेक्स्ट हम लोग स्लाइड में देखते हैं, सीलम हैव ऑर्गन्स एकोमोडेट। जो सीलम होती है उसके पास ऑर्गन एकोमोडेट होते हैं, या तो ये फ्री लिविंग होते हैं या पैरासिटिक होते हैं एंड टेरेस्ट्रियल होते हैं, ठीक है। या तो फ्री लिविंग है या पैरासिटिक एंड टेरेस्ट्रियल। पैरासिटिक का मतलब क्या हो गया कि किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म पर रह के अपना खाना पीना लेना, ठीक है। टेरेस्ट्रियल मतलब लैंड पे, फ्री लिविंग इधर से उधर अपने आप में। पर अगर ये पैरासिटिक है और ये किसी दूसरे पे डिपेंड है तो किसके सहारे उससे जो ये कनेक्ट होंगे? सकर एंड हुक्स के सहारे। हुक का काम क्या होता है? किसी पे फंस जाना ना, तो और सकर का मतलब सक करना, तो ये सकर और हुक के थ्रू ही उस पर प्रेजेंट होंगे। और ये हर्मा हर्माफ्रोडाइट होते हैं। हर्माफ्रोडाइट का मतलब क्या होता है? एक ही और बॉडी पर इसमें male, male and female reproductive organ पाए जाते हैं। एक ही ऑर्गेनिज्म के ऊपर male and female, male and female organ का पाया जाना इज कॉल्ड हर्माफ्रोडाइट। तो इसका मतलब ये प्लेनेरिया या लीवर फ्लूक और टेपवर्म ये सब हर्माफ्रोडाइट है। इनके एक ही, इनमें अलग-अलग मेल एंड फीमेल नहीं होता है, इन्हीं एक ही बॉडी में यानी एक ही ऑर्गेनिज्म में मेल एंड फीमेल दोनों पाए जाते हैं, ठीक है। अब इसमें देखो ये कुछ एग्जाम्पल है एनसीईआरटी में दिए हुए हैं, जैसे कि ये टेपवर्म, टेपवर्म का मतलब क्या है? टेप के जैसा होता है, पत-, पतला पतला। प्लेनेरिया, देखो ये प्लेनेरिया है, ठीक है। लीवर फ्लूक, लीवर फ्लूक क्या होता है? अ, इसको ली-, अ, लीवर फ्लूक क्यों कहते हैं? क्योंकि ये काऊ, शीप, गोट के लीवर पे अटैक करती है। और जब ऐसे एनिमल का जो मीट होता है, अगर कोई वो अनकुक या फिर जो है अनकुक कह सकते हैं या फिर पूरी तरह से अच्छे से पका ना हो और उसे कंज्यूम कर लेता है, तो ये लीवर फ्लूक फिर ह्यूमन बॉडी में जाकर उनमें इन्फेक्शन कॉज कर लेते हैं। तो ये बात क्लियर हो गई। देखो हमने इसमें क्या बताया आपको कि ये जल्दी से रिकैप इसका हम लोग देख लेते हैं। platyhelminthes का क्या मतलब होता है? हेलमिन्थीज का मतलब होता है वॉर्म एंड प्लेटी का मतलब होता है फ्लैट। ऐसे वॉर्म जो कि फ्लैट हो या चपटे हो उन्हीं को हम platyhelminthes कहते हैं, ठीक है। ये बायलैटरली सिमेट्रिकल बॉडी होती है, यानी कि दो इक्वल हाफ में डिवाइड तो होते हैं बट एक प्लेन के साथ, क्योंकि इससे पहले भी हमने क्या पढ़ा था असिमेट्रिकल एंड सिलेंट्रेटा में क्या पढ़ा था रेडियल सिमेट्री, यानी कि एनिमल को किसी भी प्लेन से दो इक्वल हाफ में आप डिवाइड कर सकते हो, ठीक है। Body is dorsoventrally flattened like ribbon, जो डोर्सल एंड वेंट्रल सरफेस होता है यानी जो चपटा होता है इसी रिबन लाइक स्ट्रक्चर के होते हैं platyhelminthes. ये ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल होते हैं, तीन जर्म लेयर होती है, एक आपकी होती है एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म। एक्टोडर्म का काम क्या होता है? स्केलेटन का बनाना। एंडोडर्म का काम क्या होता है?
मीजोडर्म का काम क्या होता है? ऑर्गन बनाना। एंडोडर्म का क्या काम होता है? इन्हीं ऑर्गन की लाइनिंग को फॉर्म करना। सिलेंट्रेटा में एक्टो और एंडोडर्म हमने पढ़ा था, मीजोडर्म उसमें नहीं था। वो सिलेंट्रेटा आपका टिश्यू लेवल ऑर्गेनाइजेशन था और ये आपका ऑर्गन लेवल ऑर्गेनाइजेशन है, यानी कि टिश्यू ने जो एक ग्रुपिंग करके ऑर्गन बना लिया है, तो इसलिए ये ऑर्गन लेवल ऑर्गेनाइजेशन है। ये ट्रिप्लोब्लास्टिक मैंने पढ़ा दिया है। और इसमें जो है जैसे कि एक्टोडर्म एंड एंडोडर्म जो होती है वो हेल्प करती है आउटसाइड एंड इनसाइड बॉडी की लाइनिंग बनाने में, और ऑर्गन जो होता है मेसोडर्म बनाता है, ठीक है। ये ट्रू इंटरनल कैविटी होती है, सीलम इसमें एब्सेंट होता है, इसलिए इसको आसिलोमेट कहते हैं। ये बात क्लियर हो गई। सीलम के पास ऑर्गन एकोमोडेट होते हैं, या तो ये फ्री लिविंग होते हैं, या तो पैरासिटिक होते हैं, या तो टेरेस्ट्रियल होते हैं, ठीक। इसमें जो है अगर किसी में पैरासिटिक है तो उसके लिए कुछ तो बेस होना चाहिए, कैसे पैरासिटिक हो पाएंगे, किसी किसी पे डिपेंड हो पाएंगे, तो इनके पास सकर एंड हुक्स होते हैं यूजुअली प्रेजेंट, ठीक है। और ये हर्माफ्रोडाइट होते हैं, यानी एक ही किसी ऑर्गेनिज्म में बॉडी में मेल एंड फीमेल गैमेट का प्रेजेंट होना, यानी उसी में मेल एंड फीमेल गैमेट होते हैं, तो that is called hermaphrodite animals. अब इसमें देखो ये डायग्राम बना हुआ है, tapeworm, planaria and liver fluke. Liver fluke इसका नाम क्यों रखा गया, क्योंकि काउ, शीप एंड गोट में ये लिवर पे अटैक करते हैं, उनके किसके, काउ, शीप, गोट की लिवर पे अटैक करते हैं लिवर फ्लूक। और जब ऐसे एनिमल को हम लोग कंज्यूम करते हैं ह्यूमन बॉडी या यानी अनकुक फूड या फिर उसको अच्छे से ना पका हो, कच्चा कंज्यूम कर लेते हैं, तो ये इन्फेक्शन उनकी बॉडी में पहुंच जाता है, ठीक है। तो आई होप सो आपको ये पूरा platyhelminthes समझ में आ गया होगा। सो, अब मैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट फाइलम को डिस्कस करूंगी। एंड अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इसे लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। And one more thing, bell icon को हिट करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि मैं नेक्स्ट पार्ट जब भी डालूँ तो आपको मेरा नोटिफिकेशन सबसे पहले आए। Thank you so much and keep support me.